चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी मेरी कोई वीडियो आए तो आपको सबसे पहले पता चल जाए। Hello everyone, welcome back to your own channel My Passion Teaching. So आज हम एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है HOW CREATURES MOVE. जैसे आप ब्लैक बोर्ड पे देख पा रहे होंगे, मैंने सबसे ऊपर इसका टाइटल दिया हुआ है यूनिट नंबर टेन का, HOW CREATURES MOVE. तो इसका Hindi में मतलब होता है कि जो जीव हैं वो कैसे चलते हैं। क्रिएचर, जैसे आपको फर्स्ट वर्ड मीनिंग दिख रहा होगा क्रिएचर, क्रिएचर का मतलब होता है जीव, मतलब कि जो हमारे अर्थ पे बहुत सारे तरह के अलग-अलग जीव जंतु रहते हैं, जैसे बंदर, इंसान है, हम लोग, हम एक अलग तरह के जीव हैं, तो ऐसे बहुत सारे जीव रहते हैं। तो इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि ये जीव कैसे चलते हैं। हाउ का मतलब होता है कैसे, क्रिएचर का मतलब होता है जीव और मूव का मतलब होता है चलना। तो हम जब हम इसको देखेंगे, और अगर अब आप ये जानना चाहते हो कि कैसे क्रिएचर्स चलते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो अब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। Let's move in different ways and see who has the most fun. कि अब हम जो है वो अलग-अलग तरीके से या अलग-अलग वेज से चलते हैं, मूव करते हैं और देखते हैं कि किसमें ज्यादा फन है। तो स्टार्ट करते हैं HOW CREATURES MOVE. अभी मैंने आपको इसका मतलब एक्सप्लेन किया है, आगे पढ़ते हैं। The lions walk on padded paws, the squirrel leaps from limb to limb. मतलब कि जो लॉयन, लॉयन का मतलब क्या होता है? शेर। कि जो शेर होता है वो कैसे चलता है? अपने पैडेड पॉज के ऊपर। पैडेड का मतलब होता है गद्देदार और पॉज का मतलब होता है पंजे, कि वो जो है अपने गद्देदार पंजों के साथ चलता है। तो यहाँ पे मैंने आपको इसका मीनिंग लिखवा दिया है। ये है यहाँ पे मैंने मतलब लिखा हुआ, पैडेड का मतलब होता है गद्देदार और पॉज का मतलब होता है पंजे। आगे चलते हैं। आगे है जो squirrel, the squirrel leaps from the limb to limb. की जो स्क्वायर होती है, स्क्वायर क्या होती है? गिलहरी। जो गिलहरी होती है वो लिप्स, लिप्स का मतलब होता है कूदना, ठीक है। वो क्या करती है, आपने देखा होगा अपने आसपास की गिलहरी क्या करती है, कूदती रहती है कभी एक टहनी से कभी दूसरी टहनी के ऊपर। और from limb to limb, limb का मतलब होता है टहनी, लिम्ब का एक मतलब होता है अंग, जो हमारे शरीर के अंग हैं उसके लिए भी हम लिम्ब का इस शब्द का इस्तेमाल करते हैं। और वैसे भी हम लिम्ब का एक और मतलब होता है, इसका मतलब टहनी। तो इस कविता में इसका मतलब आएगा कि जो गिलहरी होती है वो एक टहनी से दूसरी टहनी पर कूदती रहती है।
तो ये है आपके मीनिंग। लीप्स, लीप्स का मतलब होता है कूदना और लिम्ब का मतलब होता है टहनी, और मैंने अभी आपको बताया इसका मतलब भी होता है अंग। अब हम आगे पढ़ना शुरू करते हैं। While flies can crawl straight up a wall. While जबकि जो फ्लाइज होती हैं, फ्लाइज मतलब कि जो मक्खियां होती हैं, can crawl straight up a wall, कि वो जो हैं वो रेंगते हुए दीवार के ऊपर सीधे चढ़ सकती हैं। देखा होगा आपने मक्खियों को, बहुत छोटी छोटी मक्खियां होती हैं, मधुमक्खी ले लो, आप उनको देखते होंगे कि वो दीवार के ऊपर जो वो सीधी चढ़ जाती हैं। तो क्राउल का मतलब होता है रेंगते हुए, स्ट्रेट का मतलब होता है सीधे, और अप का मतलब होता है ऊपर, और वॉल का मतलब होता है दीवार। तो यहाँ पे तो कोई भी डिफिकल्ट वर्ड तो आया नहीं है, क्योंकि फ्लाइज का मतलब आप सबको पता है कि वो होता है मक्खियां, ठीक है। क्राउल है, क्राउल का मैंने यहाँ पे आपके लिए मतलब लिख दिया। क्राउल, क्राउल का मतलब होता है रेंगना। आगे चलते हैं। And seals can dive and swim, कि जो सील्स होती हैं, मतलब कि एक मछली होती है, जैसे ये आपको दिख रही होगी पिक्चर में, इनको हम बोलते हैं सील। ये जो सील जो मछली होती है वो डाइव एंड स्विम, डाइव का मतलब होता है गोते खाती है, ठीक है, वो गोता लगाती है, मतलब अंदर जाएगी वो फिर बाहर निकलेगी, अंदर जाएगी फिर बाहर, तो ऐसे वो गोते खाते हुए जो है वो तैर सकती है। तो यहाँ पे इसका मतलब ये होता है। तो डाइव का मत-, डाइव का मतलब होता है गोता लगाना और स्विम का मतलब होता है तैरना। तो ये हमने देखा। अब आगे चलते हैं। The worm he wiggles all around, कि जो वॉर्म होते हैं मतलब कि जो कीड़े होते हैं वो क्या करते हैं, वो करते हैं विगल्स, मतलब कि वो हरकतें करते रहते हैं ऑल अराउंड, कि वो चारों तरफ जो ऐसे हिलते जुलते रहते हैं, कुछ ना कुछ हरकतें करते रहते हैं, क्योंकि अलग अलग तरह की आवाजें निकालते रहते हैं। तो यहाँ पे बोला गया the worms he wiggles all around, कि वो जो वॉर्म्स होते हैं, जो कीड़े होते हैं, वो चारों तरफ हरकतें करते रहते हैं, मतलब कि अलग अलग तरह की आवाजें निकालते रहते हैं। तो ये लिखा है मैंने, विगल्स का मतलब होता है हरकतें और वॉर्म का मतलब होता है कीड़े। नेक्स्ट लाइन है the monkey swings by his tail. आप सबने देखा होगा कि ये देखो यहाँ पे भी दिखाया गया कि जो बंदर होते हैं वो अपनी पूंछ के सहारे एक टहनी से दूसरे टहनी के ऊपर झूलते रहते हैं। तो यहीं पे ये भी बताया कि monkey swings by his tail, कि मंकी, मंकी का मतलब होता है बंदर, स्विंग्स का मतलब होता है झूलना, तो मंकी जो है वो स्विम करते रहते हैं बाय their tell, कि वो अपनी पूंछ के सहारे इधर से उधर झूलते रहते हैं। यहाँ पे मैंने स्विंग का मतलब लिख दिया है झूलना। And the birds may hop upon the ground. Birds का क्या, बर्ड्स को क्या बोलते हैं हम, पक्षी। पक्षी जो होते हैं वो हॉप, हॉप का मतलब होता है फुदकना, कि वो क्या करते हैं जब भी वैसे आसमान में उड़ते रहते हैं और जब भी वो जमीन पे आते हैं तो आ-, आराम से यहाँ पे फुदकते रहते हैं। हॉप का मतलब होता है फुदकना, अपॉन मतलब ऊपर, the ground की मतलब कि वो ग्राउंड यानी कि जमीन के ऊपर जो है फुदकते रहते हैं। हॉप का मतलब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, हॉप का मतलब होता है फुदकना।
और spread their wings and sail. और क्या करते हैं पक्षी, अपने जो पंख हैं उनको वो स्प्रेड, स्प्रेड का मतलब होता है फैलाते हैं और अपने पंखों को फैलाकर वो सेल एंड सेल, वो जो है अपने पंखों को फैलाकर और जो है वो तेज हवा में उड़ते जाते हैं। सेल का मतलब होता है जो बहाव होता है हवा का, उसके साथ वो उड़ते रहते हैं। और सेल, सेल का मतलब आप लिख लीजिए जिसका, जिसको बोलते हैं बहाव, और स्प्रेड का मतलब होता है फैलाना। अब आगे देखते हैं, but boys and girls have much more fun. But पर यहाँ पे बोला परंतु, बट का मतलब है परंतु लड़के और लड़कियों हैव मच मोर फन की उनके पास ज्यादा फन है, मतलब कि ज्यादा मजे हैं। They leap and dance and walk and run, कि वे क्या कर सकते हैं, वो लीप भी कर सकते हैं, डांस भी कर सकते हैं, वॉक भी कर सकते हैं, रन भी कर सकते हैं। मतलब लीप का मतलब मैंने आपको शुरू में बताया था कूदना, कि वो क्या कर सकते हैं, वो कूद भी सकते हैं, जैसे लड़की यहाँ पे कूद रही है, डांस कर सकते हैं, डांस कर रही है, एंड वॉक एंड रन की वो चल भी सकते हैं और दौड़ भी सकते हैं। जबकि जो बाकी पक्षी और हमने बाकी के जो क्रिएचर्स देखे, जो हमने जीव देखे, वो सब चीजें नहीं कर सकते थे, कि सब डांस नहीं कर सकते थे, सब चल नहीं सकते थे। जैसे जो मछली थी वो सिर्फ स्विम कर सकती थी और जो शेर था वो चल सकता था, जो पक्षी थे वो सिर्फ उड़ सकते थे। तो जो हम लोग हैं, हमारे पास सबसे ज्यादा, हमारे सबसे ज्यादा मजे हैं, क्योंकि हम कूद सकते हैं, नाच सकते हैं और, और वॉक कर सकते हैं और रन भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इस चैप्टर में जो न्यू वर्ड्स आए हैं वो हैं पैडेड, जिसका मैंने आपको मतलब बता दिया था शुरू में ही, गद्देदार, लिम, लिम का मैंने आपको मतलब बताया था टहनी और अंग, क्राउल, क्राउल का मैंने आपको मतलब लिखवा दिया था रेंगना, डाइव, डाइव का मैंने आपको मतलब बता दिया था गोता लगाना, और विगल्स, विगल्स का मैंने आपको मतलब बता दिया था हरकतें। सो, अगर एंड में मैं आपको एक बार सारे वर्ड मीनिंग दिखा देती हूँ, यहाँ से आप जो है वो एक साथ इन सभी वर्ड मीनिंग्स को लिख सकते हो। आप वीडियो को पॉज करके इन सबको लिख सकते हो। Thank you. आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको अगली नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.